पेप्सिको दुनिया में एक बड़ा ब्रांड है। कंपनी अपने प्रोडक्ट्स बेचकर करोड़ों रुपए का मुनाफा कमाती थी, लेकिन भारत में पेप्सिको किसानों पर मुकदमा करके फंस गई। दरअसल पेप्सिको ने गुजरात के 9 आलू किसानों पर केस दायर किया था। इसमें से 4 किसान पर 1.5 करोड़ रुपए का हर्जाना मांगा गया था। लेकिन अब पेप्सिको को भारत में बॉयकॉट का डर सता रहा है। पेप्सिको के खिलाफ भारत में सोशल मीडिया पर मुहिम छिड़ गई है। मुहिम की वजह से पेप्सिको को बड़ा नुकसान हो सकता है। इसकी वजह से भारत में पेप्सिको की बिक्री घट सकती है। ऐसे में पेप्सिको ने किसानों से कोर्ट के बाहर समझौते का प्रस्ताव रखा है। पेप्सिको के बड़े अधिकारी इस मुद्दे को जल्द से जल्द सुलझाना चाहते हैं। भारतीय बाजार पेप्सिको के लिए काफी अहम है। पेप्सिको की अमेरिका में बिक्री धीमी पड़ रही है और ऐसे में भारत उसके लिए एक महत्वपूर्ण मार्केट है। पेप्सिको को किसान विरोधी मानने से गलत संदेश जाएगा। ये भी समझना जरूरी है कि आखिर क्यों पेप्सिको को किसानों पर मुकदमा दर्ज कराना पड़ा। पेप्सिको का आरोप है कि ये किसान लेस चिप्स में इस्तेमाल होने वाले आलू का उत्पादन कर रहे थे। आलू की इस किस्म को पेप्सिको ने कॉपीराइट कर रखा है। पेप्सिको लेस चिप्स बनाने के लिए आलू की खास किस्म FC5 या FL2027 का इस्तेमाल करती है। पेप्सिको का दावा है कि साल 2016 में उसने इस खास किस्म के आलू के इस्तेमाल का अधिकार मिला था। जिन किसानों पर मुकदमा किया गया है वो 3 से 4 एकड़ की खेती वाले छोटे किसान हैं। पेप्सिको ने 9 किसानों पर केस दर्ज कराया है। 4 किसानों से 1 करोड़ रुपए के हर्जाने की मांग की है, जबकि 5 किसानों से 20 लाख रुपए के हर्जाने का मुकदमा ठोका है। खबर के मीडिया में आने के बाद किसान संगठन भी गुस्से में है।
हिंदुस्तान में किसानों का जीवन और ये जो खेती है कैसे करनी और क्यों करनी, ये अमेरिका की कोई कंपनी हिंदुस्तान के किसानों को सिखाएगी नहीं। और इस स्वतंत्र देश में कोई मल्टीनेशनल आके अपनी शर्त पे किसानों को कहे कि आप ये करो अपने खेत में, जिस खेत की मालिकी उस किसानों की है, पेप्सिको को कुछ लेना देना नहीं है। ये तो इस
उधर किसानों का आरोप है कि पेप्सिको ने एक निजी जासूस एजेंसी का सहारा लिया और कुछ लोगों ने उनके पास संभावित खरीदार के रूप में आकर गोपनीय तरीके से खेती का वीडियो बनाया और आलू का नमूना ले गए। केस दर्ज होने के बाद ये किसान अब घबराए हुए हैं।
हमारे मुंह से वो कंपनी वालों ने बुलाया कि ये बोलो तो हम आपको ऊंचे भाव से देंगे, तो हमारे खेत में आए, वो हमारे जान बाहर वीडियो उतार के ले गए। हमको तब तक कुछ पता नहीं चला, लेकिन हमारा कॉप पूरा हो गया। एक महीने के बाद कोर्ट से हमारे वहाँ पे जो कोर्ट मार्फत वो हमारा केस आया हम पे ऊपर, तब भी हमको पता चला कि पेप्सी कंपनी ने हमारे ऊपर इस तरीके से केस किया है, स्टिंग ऑपरेशन द्वारा हमारे ऊपर केस किया है।
किसानों को राजनीतिक समर्थन भी मिल रहा है।
कांग्रेस ने किसानों के खिलाफ मुकदमे को गलत बताया है। उधर गुजरात सरकार भी किसानों के साथ आ गई है। गुजरात सरकार ने किसानों की हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। देश में पेप्सिको के विरोध शुरू होने के बाद पेप्सिको बैकफुट पर है। पेप्सिको अपने कदम खींचने को मजबूर हो गई है। पेप्सिको को भारत में बिक्री कम होने का डर सता रहा है। ऐसे में जल्द से जल्द किसानों को राहत मिलने की उम्मीद है।